हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है नए वीडियो में आपका। दोस्तों आज हम कोल इंडिया के बारे में बताने वाले हैं। बहुत सारे इन्वेस्टर्स का प्रश्न है और हमको कमेंट सेक्शन में भी ऐसे प्रश्न आते रहते हैं कि कोल इंडिया का प्राइस क्यों ऊपर नहीं जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ये एक मोनोपोली कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी है और इसका बिजनेस भी ठीक ठाक हो रहा है, फिर भी इसका स्टॉक प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं ये रीजन कि क्यों ऊपर नहीं जा रहा है, स्टॉक प्राइस का ट्रेंड बताएंगे, लेटेस्ट जो रिपोर्ट है जो Edelweiss की वो हम आपको बताएंगे, रिसर्च और नए टारगेट बताने वाले हैं और अंत में जब एनालिसिस हो जाएगी तो आपको ये प्रश्न का उत्तर जरूर मिलेगा कि क्यों इसका स्टॉक का प्राइस ऊपर नहीं बढ़ पा रहा है। दोस्तों लगभग पांच साल पहले यही फरवरी 2016, देखिए स्टॉक प्राइस इसका 300 से ऊपर लेवल पर इसका स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा था और देखिए अक्टूबर 2016, दिसंबर 2016, तो मतलब एक 2016 में एक बहुत लंबे समय तक स्टॉक प्राइस 300 के ऊपर लेवल पर ही ट्रेड किया हुआ है। और अब आप कंपेयर कीजिए, यहां पर देखिए दोस्तों, आप अगस्त सितंबर 2019 की आप बात कीजिए, स्टॉक प्राइस 200 रुपए के आसपास आ जाता है और अभी आप देखेंगे तो स्टॉक 130 135 के पास आ गया है। स्टॉक गिरा तो था जब ये मार्च की मार्केट में थी, लेकिन बहुत सारे स्टॉक हमने देखे हैं, हमने IT sector को देखा है, फार्मा सेक्टर को देखा है, डबल हो गए हैं उनके जो शेयर के प्राइस है। बैंकिंग में भी बहुत सारे शेयर ऊपर आ चुके हैं, लेकिन कोल इंडिया बहुत ऊपर नहीं आया। तो इन्वेस्टर्स को कुछ ना कुछ ऐसा डर है जो इन्वेस्टर्स सोच रहे हैं, जिसकी वजह से कोल इंडिया पर वो भरोसा नहीं कर पा रहे हैं और वो जो स्टॉक का प्राइस है वो एप्रिसिएशन नहीं दे पा रहा है। लेकिन लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर के लिए तो एक वेल्थ डिस्ट्रक्शन ही हुआ है। अब यहां पर आपको बता दें दोस्तों, सबसे पहले बिजनेस के बारे में, इसका जो बिजनेस है बहुत ग्रोथ नहीं किया है। 2020 जो था बहुत ही यूनिक साल था, जहां पर अचानक से लॉकडाउन होता है, तो लॉकडाउन होता है तो जो पावर है यानी इलेक्ट्रिसिटी है उसकी डिमांड भी कम हो जाती है, क्योंकि फैक्ट्रियां नहीं चलती है उस समय में और इकोनॉमिक गतिविधि अचानक से रुक जाती है, तो वो एक फर्क पड़ता है कोल इंडिया को भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली। ऑफटेक जो है 2% गिरा है, लेकिन जो प्रोडक्शन का जो वॉल्यूम है वो बढ़ा है 58.3 मैट्रिक टन। तो प्रोडक्शन तो उनका हुआ है, लेकिन जो पिछले साल जो उन्होंने वॉल्यूम किए थे, जो बिजनेस किया था 582 मैट्रिक टन का, तो इस बार थोड़ा मुश्किल है। ये Edelweiss की रिपोर्ट में उन्होंने कहा है इस बार मुश्किल है कि उससे ज्यादा का बिजनेस हो पाए। तो बिजनेस इस साल थोड़ा सा ऐसा कह सकते हैं ठंडा रहेगा या पिछले साल के कंपैरिजन में थोड़ा कम रहेगा। रीजन क्या है, power sector की डिमांड कम है। अभी हो सकता है पिछले 4-5 महीनों में अच्छी खासी डिमांड हो, लेकिन वो जो 2 महीने का लॉस है वो एक बहुत बड़ा लॉस है दोस्तों।
वो सब बिजनेस की बात रही, लेकिन आगे अभी वैल्यूएशन के बारे में बताते हैं। वैल्यूएशन बहुत ही कम है, इसीलिए बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेस इसीलिए भी इसमें बाई की सलाह दे रहे हैं। जैसे यहाँ पर Edelweiss ने बाई की सलाह दी है और उन्होंने 158 रुपीस का target दिया हुआ है। वो जानते हैं कि बिजनेस बहुत ज्यादा अच्छा नहीं हो रहा है, लेकिन उनको ये भी पता है कि कहीं ना कहीं जो स्टॉक है बहुत ज्यादा आज सस्ते में मिल रहा है। अगर आप वैल्यूएशन में देखें, जो प्राइस अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू बुक रेशियो है, वो सब भी हमने जो देखे हैं रिसर्च करके तो बहुत ही सस्ता लगा है। और जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज होती है कोल इंडिया को लेकर, वो होती है उसकी dividend. Dividend यील्ड अगर आप देखें तो आज 9% के पास में, एग्जैक्टली देखें तो 8.7% के पास में है। और अभी चूंकि जनवरी महीना शुरुआत ही हुई है, आप मार्च के महीने में dividend की भी उम्मीद कर सकते हैं, जो कि कोल इंडिया का ट्रेंड रहा है। उस ट्रेंड के बारे में आपको बता। अब कोल इंडिया के इन्वेस्टर्स को प्राइस एप्रिसिएशन तो नहीं मिला है, लेकिन dividend मिला है। देखिए साढ़े सात रुपए का dividend अभी ही दो महीने पहले ही नवंबर का जो एक्स dividend डेट था तो dividend मिला था। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका ध्यान में लेकर जाऊंगा, बारह रुपए पर शेयर dividend जो था मार्च 2020 में, तो ये चीज, ये डेटा को आप जरूर ध्यान में रखिए। 2020 मार्च में बारह रुपए का dividend था। फिर यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और नीचे आते हैं, यहाँ पर फाइव रुपीज एटी फाइव पैसे का dividend था मार्च 2019 में, तो उसको आप ध्यान में रखिए। लेकिन उससे पहले थोड़ा कम लग सकता है, लेकिन उससे पहले बाईबैक हुआ था और दिसंबर के महीने में सात रुपया पच्चीस पैसे का भी dividend कोल इंडिया ने दिया था, तो वो चीज को आपको ध्यान में रखना है। और 2018 मार्च को देखिए सोलह रुपए पचास पैसे का dividend था, तो मार्च में कंसिस्टेंटली कोल इंडिया जो है dividend दे रही है। हो सकता है इस बार थोड़ा कम dividend आए, क्योंकि देखिए साढ़े सात रुपए का जो dividend है ऑलरेडी पे कर चुकी है, जो कि यहाँ पर देखिए जैसे दिसंबर 2018 में भी लगभग उतना ही dividend पे किया था। तो आप एक एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि dividend तो मिलेगा, लेकिन बहुत जैसे बारह रुपए या सोलह रुपए उतना तक dividend नहीं मिले। लेकिन ये सब कैश फ्लो के ऊपर है। अगर कैश होता है कंपनी के पास, बिजनेस अच्छे होते हैं, उनको receivables मिल जाते हैं, तो आप dividend की भी, अच्छे खासे dividend की भी उम्मीद रख सकते हैं दोस्तों। अब ये है आपके सामने भविष्य के प्रोजेक्शंस, और इस प्रश्न का उत्तर जरूर आपको मिलेगा कि कोल इंडिया का स्टॉक प्राइस क्यों ऊपर नहीं जा रहा है। देखिए प्रॉफिटेबिलिटी जो है कंपनी की, ई ऑक्शंस आज की तारीख में हो रहे हैं जो उनके बिजनेसेस के हैं, तो वो एक पॉजिटिव है, उससे वॉल्यूम तो बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे धीरे-धीरे प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और ऐसी उम्मीद है कि प्रॉफिटेबिलिटी इसकी बढ़ेगी।
लेकिन प्रॉब्लम अभी कहाँ आ रही है, क्योंकि कोयला जो है वो एक रॉ मटेरियल आप सोच सकते हैं power sector के लिए। अगर इलेक्ट्रिसिटी बनानी है तो कोयला एक रॉ मटेरियल है। तो आज कोल इंडिया के पास receivables बहुत है, मतलब उनको पैसा मिलना है और वो मिल नहीं पा रहा है। जो डिस्कॉम्स हैं या फिर बाकी जो कोयला पावर कम, जो इंडस्ट्री से जुड़ी हुई जो बाकी की जो कंपनियाँ हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, इनडायरेक्टली वहाँ से भी पैसा इनडायरेक्टली नहीं मिल पा रहा है और वो बहुत बड़ा अमाउंट है, तेईस हजार करोड़ अप्रोक्सीमेटली इतना पैसा कोल इंडिया को receivables है वो मिला नहीं है, जो कि 27% मार्केट कैप है। आज कोल इंडिया का मार्केट कैप है चौरासी हजार करोड़ के पास, 84,000 करोड़ के पास। तो इतना पैसा उनको मिलने का है। जनरली यहाँ पर एक और चीज आपको बता दूँ, फरवरी मार्च में ये पैसा मिल भी जाता है तो बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो ये पैसा जितना ज्यादा मिले तो कंपनी dividend भी दे सकती है और कंपनी के लिए भी अच्छा रहेगा, और ये receivables जितने कम हो उतना अच्छा है। और ये अगर पैसा अगर आ जाता है तो dividend भी मिलेगा। देखिए dividend अभी एक तो मिल चुका है, पैसा आता है, कैश और होता है तो फिर dividend यील्ड भी इसकी बढ़ेगी और अच्छा खासा dividend का भी जो इन्वेस्टर है उम्मीद कर सकते हैं। पर रिस्क वही है, पैसा आना चाहिए। अगर डेलिंक्वेंसी हो गई तो, यानी पैसा अगर नहीं आया तो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट से डिस्कॉम्स को जो, जो पावर की जो कंपनी है, इलेक्ट्रिसिटी की जो कंपनियाँ हैं उनको नहीं मिला तो, तो वो सब रिस्क है। तो इसीलिए आपने भी देखा होगा कि power sector की जो कंपनियाँ हैं पिछले कुछ सालों से रिटर्न बहुत अच्छा नहीं दे पा रही है। जो पीएसयूज भी जो है वो भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली जुड़ी हुई है और वो रेटिव जो है वो नहीं दे पा रही है रिटर्न्स। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि क्या प्रॉब्लम हो रही है। कोल इंडिया का बिजनेस अच्छा है लेकिन उनको पैसा सामने नहीं मिल पा रहा है, जो कि एक कारण है, बहुत बड़ा कारण है जो इन्वेस्टर्स को शंका है कि क्यों ये बिजनेस अच्छा नहीं कर पा रहा है। तो इन्वेस्टर्स को ये चीज का एक आइडिया है और उसकी वजह से कोल इंडिया पर वो पॉजिटिव आज नहीं हो पा रहे हैं। तो दोस्तों आपको इन सब चीजों से आइडिया मिला होगा कोल इंडिया के बारे में। और देखिए बहुत ही मल्टी बैगर स्टॉक तो कोल इंडिया हो पाना आज की तारीख में मुश्किल है, बट जैसे जैसे फंडामेंटल्स के आधार पर अगर आप देखें तो dividend अच्छा है और वैल्यूएशन इसका बहुत कम है। तो इस पर एक नजर या आपके रेडार में ये आप ये हो सकता है दोस्तों। तो जरूर आप भी अपने आ, अपने व्यूज जरूर बताइए, लेकिन रिस्क को भी जरूर ध्यान में रखिए जो कि कोल इंडिया का स्टॉक अपने साथ लेकर आया है। उम्मीद है आपको नया कुछ सीखने मिला होगा दोस्तों। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।